नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। कोरोना महामारी के इस दौर में हर कोई अपने सेहत को लेकर सतर्क है। लोग immunity बढ़ाने के लिए काढ़ा से लेकर vitamin C युक्त food items का भी डाइट में शामिल कर रहे हैं। आमतौर पर देखा गया है कि कमजोर immunity के लोगों में सर्दियों के मौसम में एलर्जी और इन्फेक्शन होने का खतरा अधिक बढ़ जाता है। ऐसे में सेहत के प्रति सतर्क होना बेहद जरूरी है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों का मानना है कि कुछ अहम खाद्य पदार्थों को डाइट में शामिल करने से एलर्जी का खतरा कम होता है। उनके मुताबिक इसमें मौजूद तत्व शरीर को वायरस और bacteria के संक्रमण से बचाते हैं और शरीर को अन्य कई स्वास्थ्य लाभ मिलता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे food items के बारे में जिनका सेवन करने से हमारे शरीर में एलर्जी की समस्या कम होती है। तो सबसे पहले बात करेंगे हल्दी के बारे में। एक गिलास दूध में कच्ची हल्दी के चूर्ण को मिलाकर फिर इसे दो से चार बार उबाल लें। अब इसे अच्छी तरह से छान लें। रोजाना नियमित रूप से इसका सेवन करने से आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के साथ ही मौसम के बदलने से होने वाले बीमारियों से दूर रखता है। हालांकि सीमित मात्रा में ही इसका सेवन करें, अन्यथा स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकते हैं। अब बात करते हैं आंवला के बारे में और जानने का प्रयास करेंगे कि आंवला कैसे शरीर में एलर्जी की समस्या को दूर करता है। दोस्तों, आयुर्वेद में आंवला को रामबाण औषधि कहा गया है। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि आंवला कई बीमारियों को दूर करने में कारगर है। रोजाना आंवले की चूर्ण में कुछ मात्रा हल्दी में मिलाकर पीने से एलर्जी की समस्या बहुत जल्द ठीक हो जाती है। इसके अलावा आंवले का पाउडर शरीर में इन्फेक्शन से लड़ने वाले सुरक्षात्मक डब्ल्यूबीसीज की प्रभावशीलता को बढ़ाने में मदद करता है। इसे खाने से शरीर को bacteria और कीटाणुओं से लड़ने की ताकत मिलती है। हालांकि साइनस के मरीज आंवले के सेवन से परहेज करें क्योंकि इससे उनमें खांसी जुकाम का खतरा बढ़ जाता है। अब बात करते हैं गिलोय के बारे में। गिलोय शरीर को कई बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। इसके रोजाना सेवन से न सिर्फ हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, बल्कि इसके सेवन से एलर्जी की समस्या से भी छुटकारा मिलता है। जानकारों के अनुसार जिन लोगों को कफ या बलगम बनने की परेशानी है, उनके लिए भी गिलोय रामबाण औषधि है। अब बात दही की करते हैं। दरअसल एलर्जी की समस्या होने पर लोग दही का सेवन करने से कतराते हैं, लेकिन दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो एलर्जी का खतरा कम करता है। इसके अलावा इसमें प्रोबायोटिक्स मौजूद होते हैं जो एलर्जी के लक्षणों को उजागर नहीं होने देते हैं। तो ये कुछ ऐसे food items हैं जो हमारे शरीर में एलर्जी की समस्या को दूर करने में सहायक साबित होते हैं। हालांकि ये कितने कारगर हैं इसकी पुष्टि हम नहीं करते हैं। इस विषय में ज्यादा जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लें। अगर इस संबंध में आपके मन में भी कोई सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। तो अभी के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।